आहा, आज मैं लाई हूँ आपके लिए खटमीठी सी समर ड्रिंक, टेस्टी, डिलीशियस, बनाने में आसान और इम्यूनिटी से भरपूर है ये ड्रिंक। ये ड्रिंक है फालसे की। आपने बचपन में सुना तो होगा फालसे, नहीं सुना तो ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी बनती है ये। मई के तीसरे हफ्ते से जून के तीसरे हफ्ते में ही ये सिर्फ फालसे आते हैं। तर वो ताज़ा कर देगी आपको ये ड्रिंक। और आज के कोरोना काल में तो बहुत ही ज़रूरत है इस फालसे ड्रिंक की। आपको इम्यूनिटी बूस्टर भी है, लू से भी बचाती है और तो और डाइजेशन भी इम्प्रूव करती है।
स्वागत है दोस्तों आपका अपने चैनल SG Food World में। अपने स्नेह और प्यार को बनाए रखें और सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं।
इस शरबत को बनाने के लिए आपको लेने हैं 250 ग्राम फालसे। ये फालसे जो हैं काले और लाल रंग के होते हैं। काले रंग के जो होते हैं वो मीठे होते हैं और जो लाल रंग के होते हैं वो थोड़े खटमीठे से होते हैं। ये जो फालसे हैं ना, आपको बचपन की याद ज़रूर दिलाएंगे। इसको अच्छे से धो लेंगे, हल्के हाथ से धोएंगे, बहुत सॉफ्ट होते हैं ये। अब एक परात लेंगे, मतलब बड़ा बर्तन, उसके अंदर ये फालसों को अच्छे से फैला देंगे और साथ ही साथ डालेंगे उसके ऊपर 50 ग्राम के करीब चीनी। चीनी अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, कोई लोग खट्टा पसंद करते हैं, कोई लोग मीठा। तो मैंने यहाँ पे टोटल 50 ग्राम चीनी ली है और साथ के साथ डाला है आधा टीस्पून काला नमक और आधा ही टीस्पून सेंधा नमक। अब ना आपको क्या करना है, हाथ से अच्छे से इसको मैश करना है। आप चाहें तो किसी स्पून से भी कर सकते हैं। जो ये खट्टी मीठी बेरीज़ है ना, बहुत टेस्टी होती हैं। आप काला नमक लगा के भी खाएंगे ना तो भी बहुत टेस्टी लगेंगी और फालसे का शरबत तो मज़ा आ जाएगा आपको। इसमें चीनी और नमक डाल के हाथ से मिक्स एंड मैश करने से क्या होगा ना, ये गलने लगेगा और ये अपना रस छोड़ेगा। देख सकते हैं आप पिंक कलर का रस। इसे ऐसे हाथ से मैश करके अच्छे से मैश करिएगा। उसके बाद इसको एक घंटे के लिए छोड़ देंगे ढक के। फ्रिज में नहीं रखना है, बाहर ही रखिएगा। एक घंटे बाद आप हल्का सा फिर मैश करिएगा और उसके बाद आप एक बाउल लेंगे, बाउल के ऊपर रखेंगे छन्नी। अब छन्नी की मदद से जो बेरीज मैश की थी उसे छान लेंगे। ध्यान रखिएगा ये बेरीज को पकाते नहीं हैं, अगर इसको पकाएंगे गैस पे इसका कलर बिल्कुल चेंज हो जाएगा और बिल्कुल भी टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा। अब इसको हाथ से या स्पून की मदद से छान लेंगे। फालसे के शरबत में सारे काम हाथ से होंगे तो ध्यान रखिएगा हाथ को अच्छे से धो लीजिएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें बहुत सारे बीज हैं, बीज को मिक्सी में ना पीसना पड़े इसलिए हम ये सारा काम कर रहे हैं। अब ना इसमें चिल्ड पानी डालिएगा और हाथ से अच्छे से मैश करते जाइएगा। थोड़ा थोड़ा पानी डालिए, साथ के साथ मैश करिए, बिल्कुल इसका जो रस है बढ़िया सा रस वो निकल जाएगा।
फालसे का शरबत ना ठंडा ही अच्छा लगता है, तो इसके अंदर चिल्ड पानी डालिएगा और हल्के हल्के इसको मैश करते जाइएगा। देख सकते हैं आप कितना बढ़िया पिंक कलर आ गया है। इस रेसिपी को बनाने में ज़्यादा मेहनत नहीं लगेगी, ना ज़्यादा टाइम लगेगा, तो ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। दिल्ली वालों के लिए तो स्पेशली ये फालसे का शरबत मिरेकल शरबत की तरह है। तो तैयार है हमारा फालसे का मज़ेदार शरबत। ये टेस्टी टेस्टी, हेल्थ से भरपूर, इम्यूनिटी से भरपूर, ये डाइजेशन के लिए बहुत ही बढ़िया है फालसे का शरबत। तो समझ चल रहे हैं, ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत कम टाइम के लिए आते हैं ये फालसे और टेस्टी इतने हैं कि घर वाले तो बस तारीफ़ करते रह जाएंगे इस फालसे के शरबत की। इस शरबत को पकाया नहीं जाता, ध्यान रखिएगा, और जैसे ही बनाए वैसे ही पी लीजिएगा, बहुत टेस्टी लगता है। अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ ये रेसिपी को शेयर करना मत भूलिएगा। मिलूंगी ऐसी ही और बढ़िया बढ़िया रेसिपीज़ के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर। और आपको रेसिपी तो पसंद आई ही होगी, तो जल्दी जल्दी लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब भी कर दें और बेल बटन मत दबाना भूलिएगा। आपको लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन भी मिलते रहेंगे।